साथियों, हमारे छोटे छोटे गावों में, दूर सुदूर क्षेत्रों में, कितनी अध्वित प्रतिवां भरी पड़ी हैं, कितना आत्मविश्वास हैं। आज मैं आप सब को देख करके कह सकता हूँ कि ये मेरे सामने प्रत्यक्ष प्रमान है। कई बार आपको भी लगता होगा कि आपको जो संसाधन सुविधा मिली, ये न मिली होती, तो आपके सपनों का क्या होता। यही चिन्ता हमें देश के दूसरे लाखो युवाओं के बारे में भी कर रही हैं। ऐसे कितने ही हुआ हैं, जिनके भीतर कितने ही मेडल लाने की योगता है। आदेश उन तक खुद पहुंचने की कोशिश कर रहा है। ग्रामिन छेत्रों में विशेज ध्यान दिया जा रहा है। आदेश के धाईसो से जादा जिलों में 307 खेलो इंडिया सेंटर्स बनाए गए हैं। ताकि स्थानी अस्तर पर ही प्रतिभावों की पहचान हो उन्हें मोका मिले। आने वाले दिनों में इन सेंटर्स की संख्या बढ़ा कर एक हजार तक की जाएगी। इसी तरह हमारे खिलाडियों के सामने एक और चुनोती समसाधनों की भी होती थी। आप खेलने जाते थे तो अच्छे ग्राउन अच्छे उपकरान नहीं होते थे। इसका भी असर खिलाडी के मनोबल पर पड़ता था। वो खुद को दूसरे देशों के खिलाडियों से कमतर समझने लग जाता था। लेकिन आज देश में स्पोर्ट से जुड़े इंफासक्तिर का भी विस्तार किया जा रहा है। देश ने खुले मन से अपने हरे खिलाडी की पूरी मदद कर रहा है। टार्गेट उलम्पीक, पोडियम स्कीम इसके जरिये भी देश ने खिलाडियों को जरूरी व्यवस्ताएं दी, लक्षन दिर्धारित किये। उसका परणाम आज हमारे सामने है।